दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपकी अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक और ज़िले का यूटीबी आधारित भर्ती। और दोस्तों भरतपुर ज़िले की मैं बताने वाला हूं आप लोगों को। आप लोगों के बहुत सारे मैसेज आए, सवाल आए, कई लोगों ने पर्सनल भी मैसेज किया और पूछा कि लिस्ट कब आएगा। तो दोस्तों लिस्ट क्या है कि अब ये जो आपके जो यूटीबी भरतपुर का अगर आपने फॉर्म भरा था तो वो जो फॉर्म की जो डेट है वो एक्सटेंड कर दी है, बढ़ा दी है। बहुत सारी चीज़ें हैं जो बताने लायक हैं, हालांकि मैंने टेलीग्राम पे एक पोस्ट करके आप लोगों को बता दिया था। और यहाँ पर आप लोगों को ये अपडेट मिलेगा, देर रात्रि का ये अपडेट है दोस्तों। कल देर रात को 10 बजे तो मैंने चेक किया था, तब तो नहीं था ये, उसके बाद ये डाला गया था। और इसमें बताया गया है दोस्तों, ये एक तरीके से प्रेस नोट रिलीज़ किया है और इसमें क्या कहा गया है वो आप लोग को बताते हैं पहले तो, और उसके बाद इसमें पोस्ट भी बढ़ाई गई हैं। देखिए यहाँ पर दोस्तों, इस कार्यालय के विज्ञप्ति क्रमांक दिनांक 10/5/2022 और संशोधित विज्ञप्ति क्रमांक 12/5/2022 के द्वारा यूटीबी के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे और इसके अनुसार सूचना दी जा रही है। तो देखिए यहाँ पर चिकित्सा अधिकारी के पदों हेतु आवेदकों में से यदि कोई स्नातकोत्तर डिग्री डिप्लोमाधारी है तो दिनांक 27/5/2022 शाम 6 बजे तक ईमेल आईडी के माध्यम से अथवा व्यक्तिगत रूप से कार्यालय में दस्तावेज उपलब्ध करवाए। तो यहाँ पर इन्होंने जो डॉक्टर की जो भर्ती थी उसके लिए कहा है कि अगर कोई पीजी है, डॉक्टर यानी कि एमबीबीएस के अलावा अगर पीजी भी किसी ने कर रखी है, स्नातकोत्तर डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है तो वो डॉक्टर लोग हैं वो 27 मई तक शाम 6 बजे तक अपने जो भी स्नातकोत्तर की जो डिग्री है वो इस ईमेल आईडी पर भेजें या तो या फिर व्यक्तिगत जा कर के सीएमएचओ कार्यालय में जमा कराएं। विज्ञापित सभी पदों के आवेदकों में से यदि किसी ने कोविड काल में कोविड नाइन्टीन से संक्रमित मरीजों की चिकित्सा सेवा का कार्य आवश्यक अस्थायी आधार पर नियोजित होकर किया है तो दिनांक 27/5/2022 शाम 6 बजे तक उपरोक्त ईमेल आईडी अथवा व्यक्तिगत रूप से इस कार्यालय में दस्तावेज उपलब्ध करावें। ठीक है, तो ये ईमेल आईडी है दोस्तों जो जिस पर आप लोगों को अपना, अगर आपने कोविड नाइन्टीन में यानी कि सीएचए के रूप में काम किया हो, यूटीबी पे काम किया हो, बशर्ते सरकारी अस्पताल हो, सरकार के द्वारा आप लोगों ने अस्थायी काम किया हो कोरोना काल में, ऐसा नहीं है कि 2017 में करा था और फिर अब लगा रहे हो, वो नहीं होगा। सिर्फ कोविड नाइन्टीन के काल में अगर आपने मरीजों की सेवा की, कोविड काल में आपने काम किया, तो आप लोग अपना जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो बनवा करके इस ईमेल आईडी पर ही भेज सकते हैं। आपको भरतपुर जाने की भी आवश्यकता नहीं है। अगर दूर के हैं आप लोग तो आप लोगों को इस ईमेल आईडी पर ठीक है, उस पर भेज सकते हैं, आप लोगों को जाने की आवश्यकता नहीं होगी। और जो पास हैं, जो जा सकते हैं, मान लो मेनली सिटी भरतपुर के हैं, वो लोग तो जाके भी जमा करा सकते हैं। जो दूर के हैं, जिन्होंने फॉर्म भर दिया था और आपको लगता है कि हाँ मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो वो लोग चाहे Gnm के हों, चाहे सहायक रेडियोग्राफर Pharmacist के, चाहे जो भी हों, वो अगर आपने भरतपुर का फॉर्म लगाया था और आपने काम कर रखा है कोविड काल में, तो आप लोग इस आई जीमेल आईडी पर आप लोग भेज सकते हैं उस डॉक्यूमेंट का फ़ोटो पीडीएफ टाइप में बना करके। अब एक और बात है यहाँ पर दोस्तों कि जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा था भरतपुर का, ऐसे लोग हैं जिन्होंने एक दो दिन पहले भी पूछा था कि भरतपुर की कब आएगी, तो वो लोग भी ध्यान दे भाई, अगर आपने भरतपुर का फार्म अभी तक नहीं भरा है तो आप लोग भर सकते हैं। इसके लिए 27 तारीख लास्ट डेट कर दी गई है, ठीक है, 27 मई शाम छः बजे तक, ठीक है। तो इस पर आप लोग आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के लिए जो गूगल लिंक था वो पहले अगर आपने भर दिया था, जिन्होंने भर दिया था उनको कोई दोबारा भरने की आवश्यकता नहीं है, और जिन्होंने भर दिया था और उनके पास कोविड का अनुभव है तो आप इस पर भेज सकते हैं। जिनके पास अनुभव नहीं है उनको कुछ नहीं करना, जिनको नया फार्म भरना है वो आप लोग इस वेबसाइट के माध्यम से, और लिंक आप लोगों को टेलीग्राम पर मैं दोबारा से उपलब्ध करवा दूंगा उस गूगल फॉर्म का, तो आप उस पर भी आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अब जो दस्तावेज सत्यापन है दोस्तों वो आप लोगों का होने वाला है चिकित्सा अधिकारी और Pharmacist का एक छः दो हज़ार बाईस एक जून को सुबह दस बजे से, Gnm का होगा दो तारीख को दो जून को दस बजे से, लैब टेक्नीशियन, सहायक रेडियोग्राफर, लैब सहायक ईसीजी टेक्नीशियन, इन सब का होगा तीन जून को, ठीक है। समय सबका दस बजे से रहेगा, एक दो और तीन तारीख को। Gnm वाले ध्यान रखें भाई, दो जून को आप लोगों का जो है इसमें वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। और आवेदन आप लोग अभी भी कर सकते हो, सत्ताईस तारीख तक आप लोग हैं इसमें आवेदन कर सकते हो। और संभवतः जो, जो लिस्ट है इसका उनतीस तारीख को आएगा, ठीक है। तो यहाँ उनतीस या तीस को ये जो है आप लोगों का लिस्ट आ जाएगा, तो वो लिस्ट आप लोगों को डाल दी जाएगी। और आप लोग इसमें अगर फॉर्म भरने से कोई वंचित रह गए हों तो अगर भरना चाहें तो भर सकते हैं आप लोग, ठीक है। ये जानकारी थी, जिनके पास एक्सपीरियंस है वो इस ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं, आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। नहीं है तो कुछ नहीं करना। इसके अलावा कुछ पोस्ट भी बढ़ाई गई थी इसमें दोस्तों, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो पोस्ट बढ़ाई गई थी वो देखिए, यहाँ देखिए ये डिटेल्स आप लोगों को दिखा देता हूँ जो पोस्ट बढ़ाई गई थी वो। तो यहाँ पर देखिए जो पहले Gnm की पैंतालीस थी उसको छियासठ किया गया था, ठीक है। ये आप लोग देखें जो पोस्ट बढ़ाई गई थी, ठीक है, ये यहाँ पर आप लोग देखें। और इन्होंने ईसीजी टेक्नीशियन को भी इसमें जोड़ा है, और इस ईसीजी टेक्नीशियन के लिए जो योग्यता है वो अलग से यहाँ पर बारहवीं ईसीजी डिप्लोमा और आरपीएमसी से पंजीकरण। तो ईसीजी के लिए तीन पोस्ट यहाँ पर दी हैं। ये बारह तारीख को संशोधित इन्होंने कर दिया था, ठीक है। ये नई पोस्टें हैं, पैंतालीस थी यहाँ पर Gnm की, उनको छियासठ किया गया है। मैं आप लोगों को वो पूरा दस तारीख वाला भी विज्ञापन दिखा देता हूँ ताकि आपका जो सस्पेंस है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, डॉक्टर की ग्यारह थी, ग्यारह ही हैं। Pharmacist की तिरपन से बासठ कर दी इन्होंने, इकसठ बासठ कर दी। इस तरीके से आप लोग देखें, ये पुराने वाला है, Gnm की पैंतालीस थी, अब छियासठ कर दी गई है। तो आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। Pharmacist की भी दस ग्यारह वैकेंसी बढ़ाई थी। और इसके अलावा ईसीजी का इसमें था नहीं, ठीक है, ईसीजी का था नहीं, तो अब ईसीजी के लिए भी दोबारा से आप लोग आवेदन कर सकते हो। ईसीजी टेक्नीशियन अगर कोई है कर रखी है जिसने, तो ईसीजी के लिए भी फार्म भर सकता है यूटीबी आधार पर भरतपुर ज़िले का, ठीक है। लिंक मैं आप लोगों के लिए टेलीग्राम पे डाल ही दूंगा, तो वहाँ से आप लोग ले सकते हैं। इंस्टाग्राम पर भी मैं लिंक देने की कोशिश कर रहा हूँ, वहाँ पर भी आप लोग जुड़ें। RNS Education News के नाम से सर्च करके आप लोग जुड़ सकते हैं। धन्यवाद साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अपडेट के साथ। जय हिंद, जय भारत।